Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys, आज के सेंटेंस कुछ इस तरीके से जो आप अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं और ये सारे सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। गाइस, अगर आप भी अपनी इंग्लिश अच्छे से इंप्रूव करना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप इन सारे सेंटेंस को अच्छे से सीख सकें। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे ये बोल रहा है कि बेटी श्रीनू कह रहा है कि तुमने उसकी बाइक ले ली। Dear Srinu says that you took his bike. Dear Srinu says that you took his bike, यानी कि श्रीनू ने कहा या कह रहा है कि तुमने उसकी बाइक ले ली। Srinu says that you took his bike. तब ये बोल रही है गाइस कि उसने कहा कि मैंने ले लिया, उसने ये नहीं बताया कि मैंने क्यों लिया। He said I took it, didn't he tell you why I took it. He said I took it, उसने कहा कि मैंने ले लिया। He said I took it, उसने ये नहीं बताया कि मैंने क्यों लिया। Didn't he tell you why I took it, didn't he tell you why I took it. मैंने उससे उधार लिए गए पच्चीस हज़ार रुपये वापस नहीं किए। I didn't return the twenty five thousand bucks that I borrowed from her. I didn't return twenty five thousand bucks that I borrowed from her, यानी कि मैंने उससे पच्चीस हज़ार रुपये उधार लिए थे जो मैंने उसे दिया नहीं। I didn't return the twenty five thousand bucks that I borrowed from her. तो गाइज बक्स का मतलब होता है कि पैसा, रुपया। आगे देखते हैं, अब याद आया, did you get it now, did you get it now, अब याद आया। जब वह पैसा लौटा देगा तो मैं उसकी बाइक वापस दे दूंगी। I will give his bike back when he pays back that money. I will give his bike back when he pays back that money. जब वह पैसा लौटा देगा तो मैं उसकी बाइक वापस दे दूंगी। I will give his bike back when he pays back that money. आगे देखते हैं गाइज, ये बोल रहा है कि अब जाने दो बेटी, उसके पास नहीं होंगे। Leave it dear, he may not have such good amount. Leave it dear, he may not have such good amount, यानी कि अब जाने दो, छोड़ दो। लीव इट डियर, छोड़ दो बेटी, उसके पास इतने रुपए नहीं होंगे। He may not have such good amount, जब होंगे तो दे देगा। He will give when he has it, he will give when he has it, जब उसके पास होगा तो वो दे देगा। He will give when he has it. इस तरह की मर्दानगी दिखाने की क्या जरूरत है। What is the point of acting like a tomboy, what is the point of acting like a tomboy. इस तरह की मर्दानगी दिखाने की क्या जरूरत है। तो गाइस टॉम बॉय का मतलब होता है अगर कोई लड़की लड़के की तरह बिहेवियर करे, उस तरह का बर्ताव करे लड़के की तरह, तो उसको बोलते हैं टॉम बॉय। तो वही ये बोल रहे हैं कि what is the point of acting like a tomboy, इस तरह की मर्दानगी दिखाने की क्या जरूरत है। तब ये बोल रही है गाइस कि आजकल ऐसे ही रहना चाहिए। We have to be like that in these days, we have to be like that in these days, आजकल ऐसे ही रहना चाहिए। We have to be like that in these days. यदि आप चाचा जी की तरह दयालु रहेंगी तो बची हुई प्रॉपर्टी खो देंगी। You would end up losing the remaining property if you are kind like uncle. You would end up losing the remaining property if you are kind like uncle. यदि आप चाचा जी की तरह दयालु रहेंगी तो बची हुई प्रॉपर्टी खो देंगी। तो गाइज एंड अप का मतलब होता है कि लास्ट में कुछ और हो जाना। पहले आप जो डिसाइड किए हो बट लास्ट में कुछ और हो जाना। जैसे मैं बोलूँ कि अगर मैं कहीं पे जा रहा हूँ बट लास्ट में मैं कहीं और पहुँच गया, मैं कुछ बनना चाहता हूँ बट लास्ट में कुछ और बन गया, राइट, वहाँ पे आप एंड अप का यूज़ कर सकते हैं। यदि आपके साथ कुछ होने वाला है बट लास्ट में कुछ और हो गया, तब वहाँ पे आप एंड अप का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि he used to be an actor but ended up joining politics, यानी कि वह एक्टर हुआ करता था बट लास्ट में यानी कि अंत में पॉलिटिक्स ज्वाइन कर लिया। He used to be an actor but ended up joining politics. अब जैसे मैं बोलूँ कि if you keep on doing such bad activities, if you keep on doing such bad activities you can end up in jail. You if you keep on doing such bad activities you can end up in jail, यानी कि अगर तुम इस तरीके की घटिया हरकतें करते रहोगे तुम जेल में हो सकते हो। You can end up in jail. अगर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं गाइस कि if you keep on doing such shady antics you can end up in jail. तो गाइस शूडी एंटिक्स का भी मतलब होता है घटिया हरकतें। जैसे आप ये भी बोल सकते हैं कि I was going to market but ended up at my friend's house. I was going to market but ended up at my friend's house, यानी कि मैं बाजार जा रहा था बट मैं अपने दोस्त के घर पे पहुंच गया। I was going to market but ended up at my friend's house. इस तरीके से गाइज आप एंड अप का यूज कर सकते हैं। आगे देखते हैं गाइज, कोई भी मदद मांग ले बस आगे पीछे बिना सोचे समझे चल देते हैं। तो गाइज ये अपने अंकल को बोल रही है कि अगर इनसे कोई मदद मांग लेता है तो ये सोचते नहीं उसकी मदद करने लगते हैं, यदि अजनबी भी हो। He doesn't even think twice when someone asks for help. He doesn't even think twice when someone asks for help. अगर इनसे कोई मदद मांगता है he doesn't even think twice, यानी कि सोचते भी नहीं है। He doesn't even think twice when someone asks for help. मामा जी से ऐसी बात क्यों कर रही हो? Hey is it how you speak to your uncle. Hey is it how you speak to your uncle. मामा जी से ऐसी बातें क्यों कर रही हो? तो गाइस कहने का मतलब है कि तुम मामा जी से ऐसी बातें करती हो। Is it how you speak to your uncle. सुधर जाओ नहीं तो देख लूंगी। I will teach you a lesson if you do not change. I will teach you a lesson if you do not change. कहने का मतलब है गाइस कि सुधर जाओ नहीं तो मैं देख लूंगी। I will teach you a lesson, मैं तुमको सबक सिखाऊंगी, if you do not change, अगर तुम सुधरोगी नहीं। तब ये बोल रही कि मैं खुद को नहीं सुधारूंगी क्योंकि यह मेरा अधिकार है। I will not amend myself because it is my right. I will not amend myself because it is my right. मैं खुद को नहीं सुधारूंगी because it is my right, क्योंकि यह मेरा अधिकार है। गाइज अमेंड का मतलब होता है ठीक करना, सुधारना। तो वही ये बोल रही है कि I will not amend myself, मैं खुद को नहीं सुधारूंगी। I will not amend myself because it is my right, क्योंकि यह मेरा अधिकार है। तुम सबके लिए बना रहे हो तो मेरा ऑर्डर क्यों नहीं ले रहे हो? तो गाइज ये खाना बना रहा है तो वही ये बोल रहा है कि तुम सबके लिए बना रहे हो तो मैं जो बोल रहा हूँ उसको क्यों नहीं बना रहे हो? You are making it for everyone so Why are you not taking my order? You are making it for everyone, so why are you not taking my order? तुम सबके लिए बना रहे हो तो मेरा ऑर्डर क्यों नहीं ले रहे हो? You are making it for everyone, so why are you not taking my order? तब ये बोलता है गाइस कि ऑर्डर लेने के लिए मैं कोई होटल खोला हूँ क्या? Am I running a hotel to take your orders? Am I running a hotel to take your orders? यानी कि क्या मैं कोई होटल चला रहा हूँ क्या तुम्हारा ऑर्डर लेने के लिए? Am I running a hotel to take your orders? तब ये बोलता है गाइस कि वैसे भी बना तो रहे हो, you are making it anyway, you are making it anyway, वैसे भी बना तो रहे हो, you are making it anyway. तब ये बोलता है बना नहीं रहा हूँ, मैं कैसे बनाना है इन्हें सिखा रहा हूँ। I am not preparing, I am teaching them how to prepare. I am not preparing, I am teaching them how to prepare. मैं बना नहीं रहा हूँ, I am not preparing, मैं इन्हें सिखा रहा हूँ कि कैसे बनाना है। I am teaching them how to prepare. तब यहाँ पे एक लड़की बोल रही है इससे कि तू देखता जा, तुझे ऐसी वाइफ मिलेगी जिसे कॉफ़ी बनानी भी नहीं आएगी। Wait and see, you will get a wife who can't even make a coffee. Wait and see, you will get a wife who can't even make a coffee. यानी कि तू देखता जा, wait and see, you will get a wife who can't even make a coffee. तुझे ऐसी वाइफ मिलेगी जिसे कॉफ़ी बनानी भी नहीं आएगी। फिर आगे बोल रही कि मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम्हें ऐसी वाइफ मिलेगी जिसे घर का काम करना भी नहीं आएगा। I curse you that you will get such a wife who doesn't even know how to do household chores. I curse you that you will get such a wife who doesn't even know how to do household chores. यानी कि मैं तुम्हें श्राप देती हूँ, I curse you that you will get such a wife who doesn't even know how to do household chores. तुम्हें ऐसी वाइफ मिलेगी जिसे घर का काम करना भी नहीं आएगा। You will get such a wife who doesn't even know how to do household chores. Household chores का मतलब होता है गाइस कि घर का कामकाज। आगे देखते हैं, आप मुझे लिफ्ट दे सकती हैं? Can you give me a lift? Can you give me a lift? आप मुझे लिफ्ट दे सकती हैं? मैं ब्लैक फुट तक जा रही हूँ। I am only going as far as Blackfoot. I am only going as far as Blackfoot. मैं ब्लैक फुट तक जा रही हूँ। आगे देखते हैं, मैं शुक्रगुजार रहूंगा। I would be much obliged. I would be much obliged. मैं शुक्रगुजार रहूंगा। तो गाइस कहने का मतलब अगर तुम मुझे लिफ्ट दोगे तो मैं शुक्रगुजार रहूंगा। I would be much obliged. Well guys, आज की इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गाइस अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं वीडियो को दोबारा देखिए और हो सके तो बोलने की कोशिश कीजिए। गाइस जितना आप बोलोगे उतनी ज़्यादा आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो। गाइस मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.